अस्सलाम अलेकोम है मुटले वरकातो आज हम पाव भाजी बना रहे किसी की रिक्वस है यह बटाटा है यह आदा किलो बटाटा है इसको उबाल के छील के लिए देखो अभी मेश करने का बाकिये यह इससे और यह वटाना है ताजा वाला वटाना है इसको हम उबाले हैं और यह फुलावर है इसको भी उबाले है नमक डाल के और यह इसका पानी है हां शिमला मीट हमारे शिबली नगर में नहीं मिली इसलिए हम ले नहीं लिए लेकिन फुलावर वटाना उबाले हैं इसका पानी यह है और यह चार बरे-बरे कांदे को अच्चे से चौप करके यह Qatar लेंगे ईए एक लिंबू का रस है यह कोधमिर है और एक करीपत्ता है एक हमναक अदा चमक जिरा है आदा चमक राइं यह तरका देने के लिए और यह स्रिफ लसन का पेज है यह लसन का पेश है डेल चमच 1 चमच किश्मिरी लाल मिर्च परडर है और ये दो चमच आपकर के पाओ-भाजी मसाला है और ये 4 मिर्ची को चौप करके लिए लिए अभी बतारे बनाने का ये तेल है 지금 इसमें से 3 चमच भरके तेल लेंगे तेल liter, क्योंकि मस्का दालने केले, बाईकर 12 में दे रसाइन सेटे कर्द लें बाईघ मस्का दालने के हैना, तिन आखी तो कांदा दालने के बतार को इविक आपगे देखो तेल गरब राय और जिरा दाले कें प्हराइक सedsiform अनी अरो डाले यह दो डाली करी पत्ता है इसको अच्चे से भूनेंगे यह देखो यह आदा कामदा इसमें दालेंगे एकदम बार इक चौप करके लिए आदा दालेंगे आदा उपर से लगाएंगे अब इसको अच्छे से भूनें गया नमक दालें अब इसका कलर बदली होने तक कलर बदली हो गया कि फिर बटा देंगे आपको अब यह बटाटा मेच कर रहे हैं और पूरी मतलब फुला वरे बटाना है सब मेच करेंगे आपको बटाएंगे कि अधा टमटा दालेंगे अधा बाद में रखेंगे अवपर से दालने के लिए अभी देख इसका हिलाएंगे बटाटा मेच कर रहे हैं तो सीधा हाथ इसके अंदर है लेव्ट ती हाथ से हम गुमारें हां बाटाना मेंच हो गया, फुलावर भी मेंच हो गया, वटाने को अफुन नहीं करने का, वटाने को अख़्ा रखने का, आदा, टमाटा, करी पता, नम्माग, यह सब भी हो गया है, देखो, थोरा और गलना ची यह ठमाटा, फिर आपको बताती, पूरा गलनाने के बाद, यह आपको तेज नहीं के साथ हुरी मिर्ची दालो, फिखा की हिसाब से दालो, अगर तेज चाहिए आपको पाभाजी, तो मिर्ची दालो, आ पावजी मसाला और केश्मीरी मिर्ची पौडर दालो, लाल अच्छा दिकने, अच्छा कलर आणे की लिए, अच्छा भुनने का इसको अच्छी खुच्बु आने तक भुनने का अच्छे से अभी देखो पावभाजी मसाला भी दाले और कश्मीरी पॉडर भी दाले अभी इसको अच्छे से भुनेंगे खुच्बु आने तक मसाले को अटेस बुणास तो तरह तेस आता है अब नो अच्छे से कषनाओ क्रेशंटि लगने के वнуться करने का सब्सक्रचिक भुणार करतें भाजिशंटि के सकते हैं तीर भुणारे लोगना जनुच्छी है इते इत्के वबबनों अच्छी से बनानी का प्राइम गया परवा नहीं लेकिन अच्छा बनाने का तेश्टी तेश्टी अब इसके अंदर हम भाजी का पानी दालेंगे यह देखो भाजी उबाले ना उसका पानी दाल रहें अब यह पानी दाले अब फोरा साइस को पकाएंगे एक मिनिट उसके बाद यह बटाटा बट दाना फुलावर दालेंगे हां हमको शिम्ला मिल्च नहीं मिली आपको मिलती है तो आप ले क्या आओ और बनाओ ऐसा हमारे तरीके से शिम्ला मिच के लिए कमेंड नहीं देना क्योंकि हमारे शिबली नगर में मिली नहीं शिबला मिच इसलिए हमने दाले नहीं आप दालो अच्छा लगेगा एक टेष्टी लगेगा यह भी टेष्टी लगेगा इसमें कमने होईगा लेकिन सिम्ला में इसभी डाले?, नहीं डालिए तो भी चलीगा,ैसी कोई बात में अभी इसको अच्छा उबल आ गया ना, अच्छा जोस आ गया देखो, बुरबुर्य आ रहे, बुरबुर्य आ गया ना, कि फिर वटना बटना फुलाओ और मुझे भाजी है, वो दालेंगे अंदर, यह देखो, अभी पूरी भाजी इसके अंदर दालेंगे, और अच्छे से हिलाएंगे, बारिक ज्यास करेंगे, क्योंकि इसमें पानी नहीं है, तो अच्छा बारिक ज्यास पर पकेगा, तो अच्छा लगेगा, मिक्स प्योएगा, अभी इसको मिक्स करेंगे, अच्छे से, एक लिम्भू का रस हम डाल रहें, आपको चिए आदे डालो यादे और डालो क्योंकि यह खट्टी थिक्खी बाजी अच्छी लगती, पावजी खट्टी तिक्खी एकदम पर्सक्लास अब यह तेज दी, अभीह मखण दालेंगे यह देखो, बिसमिल्लाय दुमान पे, देखे, यह मक्खन दाले, फिर सब अलग से करेंगे, वो दालेंगे अलग, अभी हिला रहे, मिक्स कर रहे, अभी पकने के बाद आपको बताएंगे, अभी मक्खन दाले न, अभी एक मिनिट पकाएंगे, फिर आपको बताएंगे, यह एक कॉतमिर दालनी कें पूलिन के लिए वि डींगे, दिश आओट लिक, निगां इसे मैं लिंख्यूमने के पटाइगे, ते मिलेओं इसमें दालनी के लिए प्राइटै परिखोचाान एक क हिस कर दालेएं कि इसमें वटाना है ना तो पेट नहीं चरने के लिए हिंग डालते हिंग से सवाद भी अच्छा आता है लजजत लगती एकदम फस्कलाश टेश्टी लगता है इसके लिए और थोरा सा अभी हम इसको पिशाउट करेंगे बता रहें देखो पाभाजी हो गई अभी हम इसको स अइसा मसका दाल के पाव को गुनने का तो तेस अच्छा आता है पस्कलाश अभी पाव को ऐसा काटने का भी इतमे हा और ऐसा फ्राइ करने का यह देखो अइसा पाव को दबा के अच्छे से फ्राइ करने की तो पाव भाजी भी अच्छी लगेगी और खोल के भी फ्राइ करने के हा यह देखो पाव भाजी बन के तयारे फर्स क्लास मसालेदार ऐसा बना की खाओ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो महें कीचन को सब्सक्राइट करो लाइक करो शेयर करो प्लीज